अभी आपका पेपर दिसंबर 2023 के अंदर बना था। अब इसमें एक करेक्शन है जो मुझे लग रहा है कि ICSI के आंसर में मिस्टेक है छोटी सी। मैं एक बार आपको दिखा रहा हूँ। I think सबने आपने आईबीसी पढ़ा होगा तो आप मेरी बात से एग्री करेंगे, और अगर एग्री करेंगे तो आपने बताना जरूर है कि आप मेरी बात से एग्री करते हैं या कुछ और इसकी इंटरप्रिटेशन निकल के आ सकती है तो वो भी आप मुझे बताएंगे, ठीक है ना। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि मैं भी इंप्रूवमेंट, मतलब अगर आपको लगता है कि नहीं सर इसकी इंटरप्रिटेशन ये हो सकती है तो वो मेरे अंदर इंप्रूवमेंट होगी। अगर आपको लगता है कि नहीं सर आप सही कह रहे हैं, then आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताना। अब ये पेपर आपका इंसॉल्वेंसी का इन्होंने लास्ट टाइम बनाया था दिसंबर तेईस के अंदर। ये पूरी केस स्टडी दी हुई है। मैंने अभी क्लास वाले बच्चों को बताया भी कि इसके अंदर पहले दो पैराग्राफ तो मतलब बेकार के हैं, उसके अंदर उन्होंने कुछ नहीं बोला कि उन्होंने बोला कि आप सी एस हो, आप वेल प्रोफेशनल सी एस हो, आप क्लाइंट को कंसल्ट करोगे, और फिर इन्होंने यहाँ से क्वेश्चन मतलब पूरी केस स्टडी देनी स्टार्ट की है। अब इसका इन्होंने ना ये पैरा नंबर ए दिया हुआ है जिसके अंदर इन्होंने फाइनेंशियल डेट, फाइनेंशियल डेट, फिर ये फाइनेंशियल डेट रिलेटेड पार्टी वाला यहाँ पे दे रखा है, फिर ये ऑपरेशनल डेट है, फिर ये ऑपरेशनल डेट है, ठीक है। और इसका क्वेश्चन नंबर वन अगर मैं चेक करूंगा, इन्होंने क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे पूछा है। अब वो कह रहे हैं who will be form part of COC from the list of creditor given, मतलब जो पैरा नंबर वन में क्रेडिटर की लिस्ट गिवन है ना, उसमें कौन सीओसी का पार्ट बनेगा। तो पहली बात मेरे को लगता है कि सीओसी का पार्ट कौन बनेगा, that is section number twenty one, ठीक है। सेक्शन नंबर ट्वेंटी फोर हमारा सीओसी की मीटिंग का होता है और ट्वेंटी वन होता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सीओसी का। अब अगर आपको सेक्शन नंबर ट्वेंटी वन ध्यान आ रहा हो, उसमें लिखा था कि जितने भी फाइनेंशियल क्रेडिटर्स होते हैं ना वो सीओसी का पार्ट बनते हैं। उसकी फिर हम याद करो उसकी दो प्रोविजो थी। प्रोविजो में क्या था कि अगर वो रिलेटेड पर्सन है कॉर्पोरेट डेटर के, तो फिर वो ना उनको रिप्रेजेंटेशन का राइट होगा, ना पार्टिसिपेशन का राइट होगा, ना वोटिंग का राइट होगा। फिर एक प्रोविजो और थी कि अगर आप रिलेटेड पार्टी बने किसी एक पर्टिकुलर वजह से सीआईआरपी कमेंस होने से पहले, तो फिर वो फर्स्ट प्रोविजो जो होगी वो एप्लीकेबल नहीं होगी। I think ये ट्वेंटी वन के सब सेक्शन टू में पॉइंट आपने पढ़ा होगा। तो सिंपल सी बात क्या निकल के आ रही है कि जो फाइनेंशियल क्रेडिटर है वो सीओसी का पार्ट बनते हैं। बाकी अगर मैं ट्वेंटी फोर में मीटिंग जो होगी उसके नोटिस की बात करूंगा तो फाइनेंशियल क्रेडिटर को जाएगा, और जिस ऑपरेशनल क्रेडिटर का डेट अगर टेन परसेंट या उससे ज्यादा होगा तो उस ऑपरेशनल क्रेडिटर को भी नोटिस जरूर जाएगा, बट उसको वोटिंग करने का अधिकार नहीं होगा। अब अगर मैं चेक करता हूँ यहाँ पे आपके इन्होंने क्रेडिटर की लिस्ट दे रखी है, तो यहाँ पे इन्होंने फाइनेंशियल डेट है, फाइनेंशियल डेट है, और ये फाइनेंशियल डेट है related party not regulated by financial service regulator, मतलब ये सेकंड प्रोविजो में कवर नहीं हो रहा है, फर्स्ट में कवर है, तो ये ऑब्वियस सी बात है सीओसी का पार्ट नहीं बनेगा। तो ये सीओसी का पार्ट बनेगा, ये सीओसी का पार्ट बनेगा। मेरे अकॉर्डिंग ऑपरेशनल क्रेडिटर जो हैं वो सीओसी का पार्ट नहीं बनेंगे, क्योंकि अगर फाइनेंशियल क्रेडिटर हैं तो वही सीओसी का पार्ट बनेंगे। ऑपरेशनल क्रेडिटर सीओसी का पार्ट तब बनते हैं अगर या तो फाइनेंशियल क्रेडिटर नहीं है, या अगर फाइनेंशियल क्रेडिटर हैं और अगर वो रिलेटेड पार्टी हैं, उस केस में फिर ऑपरेशनल क्रेडिटर जो होते हैं वो सीओसी का पार्ट बनते हैं। और याद करो फिर ऑपरेशनल क्रेडिटर वाले केस में eighteen plus one plus one वाला कॉम्बिनेशन आपने किया होगा कि एटीन लार्जेस्ट हो गया, रिप्रेजेंटेटिव वर्कमैन का हो गया, एम्प्लॉय का हो गया। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे आंसर आना चाहिए था कि ए और बी जो होंगे वो सीओसी का पार्ट बनेंगे, क्योंकि क्वेश्चन ये कह रहा है कि सीओसी का पार्ट कौन बनेगा।
ठीक है। बट इसका मैंने जब आंसर चेक किया तो उन्होंने आंसर में यहाँ पे लिखा हुआ, पहले बात तो उन्होंने वही लिखा है सेक्शन 21(2, सभी फाइनेंशियल क्रेडिटर जो होंगे वो सीओसी का पार्ट बनेंगे, बिल्कुल सही लिखा है। फिर अगर वो रिलेटेड पार्टी होंगे तो फिर वो वहाँ पे सीओसी का पार्ट उनको राइट करने, मतलब रिप्रेजेंटेशन, पार्टिसिपेशन, वोटिंग का राइट नहीं होगा, जबकि इन्होंने यहाँ पे सेकंड प्रोविजो लिखी नहीं है, बट सेकंड प्रोविजो भी मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे आनी चाहिए। बट फिर उन्होंने नीचे बोला है, कह रहे accordingly in the given case all the creditors given in question A B even C जो रिलेटेड पार्टी है, कह रहे D and E can form COC. मतलब मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा गलत है, but right to vote in such COC meeting shall only lie with A and B. तो वो तो ऑब्वियस ही बात है कि ए और बी को वोटिंग करने का राइट मिलेगा, बट सारे के सारे फाइनेंशियल क्रेडिटर सीओसी का पार्ट बनेंगे वहां तक तो सही है, बट ये सभी क्रेडिटर सीओसी का पार्ट बनेंगे वो मेरे अकॉर्डिंग थोड़ा सा गलत है। तो ये थोड़ी सी करेक्शन आपको करनी पड़ेगी। अगर बाई चांस इस तरह का एग्जाम में क्वेश्चन बनता है तो आपको एज पर सेक्शन नंबर 21 की रेफरेंस देके आनी है, दोनों प्रोविजो की रेफरेंस देकर आनी है और उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर लिख के आना है। अब अगर आप कहो सर इन्होंने अगर ये लिखा है तो हम क्या करके आएंगे, तो आप ये भी सेम लिख के आओगे तो मेरे अकॉर्डिंग तो वो सही नहीं होना चाहिए, क्योंकि करेक्ट आंसर जो है वो हमारा यही बनता है कि फाइनेंशियल क्रेडिटर जो है वो सीओसी का पार्ट बनते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन उसने बोला है, अगला क्वेश्चन अगर आप चेक करोगे उसने बोला है कि यहाँ पे क्या ऑपरेशनल क्रेडिटर के पास वोट करने का राइट होता है? आंसर इज नो, वोट करने का राइट नहीं होता। उनको नोटिस जरूर जाता है और वो भी उनको नोटिस जाता है जिनके जो, जिनका जो डेट है वो 10% या उससे ज़्यादा है। और अगर आप चेक करोगे क्वेश्चन में इन दोनों ऑपरेशनल डेट का जो डेट है ना वो 10% या उससे ज़्यादा ही बन रहा है। अगर आप टोटल डेट काउंट करोगे उसका 10% या उससे ऊपर ही बन रहा है, तो नोटिस तो इन दोनों को जरूर जाएगा बट उनको वोट करने का अधिकार नहीं होगा। तो ये आंसर तो इन्हें सही दिया है कि इन दोनों को वोट करने का अधिकार नहीं होगा। अगर मैं इसका आंसर चेक करूंगा तो डी और operational creditor will not have a right to vote in the COC meeting, ये तो बिल्कुल सही है। और ऊपर वाले के अंदर मेरे को थोड़ा सा एरर लगा, बाकी आप मुझे एक बार कमेंट करके जरूर बताएंगे। Thank you so much, God bless you, love you all, bye bye, thank you so much.